नमस्कार, स्वागत है आपका CNEWS Bharat में और मैं हूं आपके साथ ज्योति श्रीवास्तव। अंतरिक्ष में भारत की कामयाबी का झंडा पूरी दुनिया में लहरा चुका है और अब एक बार फिर भारत को अंतरिक्ष के क्षेत्र में बड़ी सफलता मिली है। एक बार फिर पूरी दुनिया ने भारत की सोच का लोहा माना है, क्योंकि आज इंडियन स्पेस रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन यानी कि इसरो ने reusable launch vehicle R L V L E X zero two की सफल लैंडिंग कराई। इसरो ने इसका नाम पुष्पक रखा है। इसे स्वदेशी स्पेस शटल कहा जा रहा है। कर्नाटक में एक रनवे पर इसकी सफल लैंडिंग कराई गई, जिसके बाद पूरी दुनिया में इस परीक्षण की चर्चा होने लगी और भारत में एक इतिहास और रचा गया। देखिए ये रिपोर्ट और जानिए क्या है reusable launch vehicle R L V L E X शून्य दो। इसकी खूबियां जानकर आप भी करेंगे इसे विकसित करने वाले हमारे इसरो को सलाम। इसरो आज सुबह ही reusable launch vehicle पुष्पक का परीक्षण किया। कर्नाटक के चित्रदुर्ग के पास चलकेरे में एरोनॉटिकल टेस्ट रेंज में सुबह सात बजकर दस मिनट पर किया गया। ये परीक्षण पूरी तरह से सफल रहा। ये इस श्रृंखला की तीसरा परीक्षण था। प्रक्षेपण स्थल पर परीक्षण के समय कई दिग्गज वैज्ञानिक और अधिकारी मौजूद रहे। इसरो ने बताया कि भारतीय वायुसेना का चिनूक हेलीकॉप्टर पंखों वाले पुष्पक नामक इस यान को ऊपर लेकर गया और इसे चार दशमलव पाँच किलोमीटर की ऊंचाई से छोड़ा गया। उसने बताया कि रनवे से चार किलोमीटर की दूरी पर छोड़े जाने के बाद पुष्पक क्रॉस रेंज में सुधार करते हुए सटीक तरीके अपने brake parachute, landing gear brake और नोज व्हील स्टीयरिंग प्रणाली का सफलतापूर्वक इस्तेमाल करते हुए रनवे पर उतरा। चलिए अब बता देते हैं कि आखिर इस पुष्पक की खूबियां क्या है। पुष्पक दोबारा इस्तेमाल होने वाला एक लॉन्चिंग विमान है। इसकी लंबाई छह दशमलव पाँच मीटर है और वजन एक दशमलव सात पाँच टन है। विमान रोबोटिक लैंडिंग क्षमता से लैस है। तीन सौ पचास किलोमीटर प्रति घंटे की गति से ये लैंडिंग में सक्षम है। इसे धरती पर वापस लाकर रीयूजेबल बनाया जा सकता है। वहीं रीयूजेबल होने की वजह से ये अंतरिक्ष में मलबे को कम करेगा। अंतरिक्ष में किसी सैटेलाइट में ईंधन भरने या उसे ठीक करने में भी मदद करेगा। बता दें कि किसी भी रॉकेट मिशन में दो बेसिक चीजें होती हैं, रॉकेट और उस पर लगा स्पेसक्राफ्ट। रॉकेट का काम स्पेसक्राफ्ट को अंतरिक्ष में पहुंचाना होता है। अपने काम को करने के बाद रॉकेट को आम तौर पर समुद्र में गिरा दिया जाता है।
यानी इसका दोबारा इस्तेमाल नहीं होता। लंबे समय तक पूरी दुनिया में इसी तरह से मिशन को अंजाम दिया जाता था, लेकिन अब भारत इसे बदलने की पूरी कोशिश में है। देखा जाए तो भारत के लिए ये कामयाबी इसलिए भी खास है क्योंकि पुष्पक की रफ्तार किसी आम हवाई जहाज या लड़ाकू विमान से कहीं ज्यादा थी। isro ने बताया कि ये मिशन दिखाता है कि भविष्य में अंतरिक्ष से लौटने वाले यान कैसे उतरेंगे। isro का कहना है कि ये मिशन भविष्य में दोबारा इस्तेमाल होने वाले रॉकेट बनाने में मदद करेगा। फिलहाल इस खास रिपोर्ट में बस इतना ही। देश और दुनिया की बाकी खबरों को जानने के लिए आप देखते रहिए CNEWS Bharat.